Hello Student, University News में आपका स्वागत है, अगर आप PhD करना चाहते हैं, तो यह फ्लर्ट फ्रम आपके लिए है, क्योंकि मैं PhD से रिलेटड अपडेट लेके आते रहता हूँ, यसे मैंने फिलहाल में कई इनवर्सिटियों के PhD के नोटिफिकेशन पर मैंने फुल टाइम वीडियो बनाया ह तो अगर आप PhD करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से हर अपडेट आपको मिलता रहाएगा, यहाँ पर सेंटर लून से टीएश्ट एट इनवर्सिटी और जो भी नेशनल इंपोर्टेंस की संस्ताहना है, मैं पर पीजडी के से रिलेटड अपडेट लेके आता हूँ, तो अ दिखाते हैं आपको पूरा डिटल्स, यह जो गूड नीज आया है, यह पाटलिपूत्र इनवर्सिटी से निकल के आया है, पाटलिपूत्र इनवर्सिटी पटना से और यह है जो की पैट दोजार चौबिस से रिलेटड अपडेट है, आपको गरतलव हो कि कुछ दिन पहल प्रक्रिया शुरू हो जाएगा, और आप पैट दोजार चौबिस जो है, तुरंत होने वाला होगा, यह से तंबर में निकलेगा, तो अक्टूबर नॉम्बर तक आपके फाइनल एक्जाम होने के असार है, क्योंकि अगर पंदरव को निकलेगा, तो एक माह तो टाइम रह होता है, जो भी आप आवाज उठाते हैं, तो उसका असर होता ही है, बहुत से कंडिडेट ने और स्टुडेंट ने इस बात को लेकर पाटली पूत्रियों सिटी से कंटेक्ट किया, जिसके बाद से यह नोटिफिकेशन जारी हुआ है, यह अपडेट निकल के आया है, क्या विश्विधाले जो है, प्री-पिएजडी टेस्ट नहीं करा रहे हैं, तो उसके बाद से यह निकल के रिजल्ट आया है, जो सुडेंट और यूनियन ने जो प्रेशा बनाया है, उसके बाद से यह नोटिफिकेशन यह अपडेट निकल के आया है, कि पी-उ जो हमें है, प प्री-पिएजडी टेस्ट आयोजन को लेकर की बैठक बैठक भी हो गया, तुरंत देखे लिजे, और ये नौ सितमबर को प्रकाशित हुआ था, जो ख़बर जो मैं बताया, ये देखी का लिक होगा है, यहां से देखिए, कि पाटले पुत्र विश्विधाले में प्री- प्री-पिएजडी नमानकन टेस्ट आयोजन को लेकर विश्विध्याले प्रशासन ने पहल आराम किया है, सुमबार को कुल सच्चिव प्रोफिसर एनके जहाने पैट दर चोबीस के आयोजन को लेकर बैठक आयोजित की, इसमें विभिन पहलूवा पर विचार किया गया, इसके तहत तैय हुआ की प्री-पिएजडी परिक्षा को लेकर 15 सितंबर तक विश्विध्याले की ओर से बियापन जारी कर आउनलाइन आवेदन लिया जाएगा, इसके बाद नौमबर में इसके लिए परिक्षा आयोजित की जाएगी, उल्सचिव प्रोफिसर एक एनके जहां ने बताया कि राजपाल सक्षिवाले की ओर से पीरी-पिएजडी टेस आयोजिन करने को लेकर सरी विश्विध्याले को निर्देशित किया गया है, इसी आलोक में विश्विध्याले प्रोफिसासन की ओर से बैठक करके इसके आवश्यक रनिती तैयर की गई, इस पर का मिलेगा तो बहुत बरा अपर्चुनिटी है, हलाकि पहले तेश तक ही था, अब इसको बढ़ा के चोबिस तक कर दिया गया है, तो यह बहुत बरा अपर्चुनिटी है, अगर जिसका लेट भी होगा, यहाँ पे रिजल्ट आने में, वेटेंग में होंगे, जैसे उन्हो से लग जाई है, पैट की त्यारी करने में, मैं इसका सिलेवस्ट जैसा ही आएगा, उसको लेकर मैं इसकी त्यारी भी शुरू कर दूगा, पर्टिकुलर जो आर्म है, रिसर्च में चले रोजी का है, तो अगर आप उसे को वीडियो को देखके, आप अच्छी तरह से त्य कर सकते हैं, तो देखिए, अगर आप एक्टिव रहेगा, तो काम तेज इसमें होगा, अगर एक्टिव नहीं रहेगा, तो सुस्ट पर जायेगा, परशाशन इस तरह से नहीं चलता है, तो जो भी एक्टिव हुए, मैंने कुछ दिन पहले भी वीडियो बनाया था इसको ल बात, खबर ने भी इस इस इशु को जोड़ सरसे बात, और उसके बाद ये प्टिव जो है, पर्टली पोतर इन्वर्टी ने प्री पीएजडी का फाइनल लिस्ट जारी कर दिया है, और आनान में इन्हों ने पुरा स्टेट्मेंट भी जारी कर दिया, कि पंदरत्ता कि इ एक्टिविटी हो रही है, इसको लेकर कि एडिमिशन को लेकर ओ शान्त हो जाए, तो ये देखिए, आएगा भी आपन जब इन्होंने डेट दे दिया है, डेडलाइन डे दिया है कि पंदरत्तों का आएगा, तो आएगा, क्योंकि ये इन्होंने स्टेटिमेंट और दिया है, क्योंकि इसमें दिखें लीखा भी होगा है, कि बैठक की गई, पुल सच्चिव इनके जहां पैट के उलोकर बैठक भी किये हैं, ये कल ही बैठक हुआ है, नौ तारिख को बैठक हुआ है, और नौ तारिख को दिखें प्रकासित भी हुआ ख़बर, तो ये बैठ अगर आप पातले पुत्र इंवर्ट सीटी में अडमिशा लेना चाहते हैं, या बिहार के किसी भी इंवर्ट सीटी से अपडेट रहना चाहते हैं, पाटिकुलर पीएजडी अडमिशन से रिलेक्टेड तो आप इंवर्ट सीटी निज़ को अवश से सब्सक्राइब कर ले, क चोटा सचोटा भी अपडेट होगा, तो आप समझे कि मैं उसको लेकर जरूर आऊँगा, बहरे लेट हो जाएगा, लेखी लाते हैं जरूर, तो यह रहा है, पाटले पुत्र से रिलेटेड पीएजडी अपडेट, मिलते हैं इस तरह के नए वीडियो में नए अपडेट क आज बस इतना ही, थाइंक्यू वाचिंग इन्वर्सिटी नीज, इस तरह के अपडेट के लिए आप इन्वर्सिटी नीज को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें